नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में पाँच हजार सरकारी पदों की बहाली रद्द। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने जिन छह प्रतियोगिता परीक्षाओं को रद्द किया है, उसके माध्यम से कुल अड़तालीस सौ उनसठ पदों पर नियुक्ति होनी थी। इनमें एएनएम, उत्पाद सिपाही, आरक्षी के अलावा सहायक प्रशाखा पदाधिकारी, प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी, प्रखंड कल्याण पदाधिकारी, अंचल निरीक्षक सह कानूनगो, सहकारिता पदाधिकारी, योजना सहायक तथा प्रखंड पंचायत पदाधिकारी के पद शामिल हैं। बता दें, इन सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं की प्रक्रिया वर्ष 2018-19 में शुरू हुई थी, लेकिन अभी तक नियुक्ति नहीं हो पाई थी। आयोग ने कार्मिक विभाग के निर्देश पर इन परीक्षाओं को रद्द किया। अब इन पदों पर नियुक्ति के लिए संशोधित नियुक्ति नियमावली के तहत नए सिरे से विज्ञापन जारी होगा। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा छह प्रतियोगिता परीक्षा के विज्ञापन को रद्द किए जाने को लेकर जारी सूचना में कहा गया है कि इन प्रतियोगिता परीक्षा को इसी साल पाँच फरवरी को कार्मिक विभाग द्वारा जारी संकल्प के आलोक में रद्द किया गया है। जेपीएससी सिविल सेवा पीटी का रिजल्ट जारी। झारखंड लोक सेवा आयोग ने चार सिविल सेवा परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया है। सोमवार को सातवीं, आठवीं, नौवीं और दसवीं की प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। बता दें, दो सौ बावन पदों पर नियुक्ति के लिए प्रारंभिक परीक्षा उन्नीस सितंबर 2021 को ली गई थी। इन परीक्षा में करीब अढ़ाई लाख अभ्यर्थी शामिल हुए थे, जिसमें पीटी में करीब तैंतालीस सौ अभ्यर्थी सफल हुए हैं। अभ्यर्थी जेपीएससी की आधिकारिक वेबसाइट पर पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मैट्रिक इंटर परीक्षा 2022 के लिए नवंबर अंत तक जारी होगा एडमिट कार्ड। मैट्रिक और इंटर परीक्षा 2022 का परीक्षा फॉर्म जमा करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। कोविड 19 के संक्रमण के कारण परीक्षा दो चरण में ली जा रही है। प्रथम चरण की परीक्षा दिसंबर में होगी। परीक्षार्थी बिना विलंब शुल्क के 13 नवंबर तक व विलंब शुल्क के साथ 18 नवंबर तक फॉर्म जमा कर सकते हैं। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने 1 से 15 दिसंबर के बीच प्रथम चरण की परीक्षा लेने का निर्देश दिया है। परीक्षा 5 दिसंबर से शुरू होने की संभावना है। वहीं एडमिट कार्ड वितरण की प्रक्रिया नवंबर के अंतिम सप्ताह में शुरू होगी। जैक ने सभी जिलों को परीक्षा केंद्र निर्धारण का निर्देश दिया है। झारखंड पंचायत चुनाव को लेकर तैयारी। राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव को लेकर बूथों के गठन का काम पूरा कर लिया है। राज्य में कुल तिरपन हजार चार सौ अस्सी बूथों का गठन किया गया है। करीब दो पॉइंट तीन पाँच करोड़ मतदाताओं के लिए प्रति 500 की आबादी पर एक बूथ का गठन किया गया है।
बता दें, मतदाताओं में एक पॉइंट दो एक करोड़ पुरुष व एक पॉइंट एक तीन करोड़ महिलाएं शामिल हैं। सबसे अधिक चौवालीस सौ साठ बूथ का गठन गिरिडीह जिले में किया गया है। वहीं रांची में छत्तीस सौ इकतीस बूथ, पलामू में तैंतीस सौ पाँच, हजारीबाग में तीन हज़ार अठहत्तर व खूंटी में नौ सौ नब्बे बूथ बनाए गए हैं। सबसे कम आठ सौ तीन बूथ लोहरदगा जिले में है। शेष जिलों में बूथों की संख्या एक से तीन हज़ार के बीच है। झारखंड के कस्तूरबा स्कूलों में जल्द होगी अस्थायी शिक्षकों की नियुक्ति। राज्य के 203 कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में अस्थायी शिक्षकों की नियुक्ति होगी। यहां कक्षा नौ से बारहवीं तक के लिए शिक्षक की नियुक्ति की जाएगी। बता दें, कक्षा नौ से बारहवीं तक के लिए शिक्षक की नियुक्ति की जाएगी, जिसमें स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी है। शिक्षा विभाग ने शिक्षक नियुक्ति नियमावली तैयार की है, जिसे शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने सहमति दे दी है। इसे अब कार्मिक व वित्त विभाग को भेजा जाएगा। कैबिनेट से स्वीकृति मिलने के बाद नियमावली लागू हो जाएगी। बता दें, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में कक्षा छः से बारहवीं तक की पढ़ाई होती है। जानकारी के अनुसार राज्य के प्लस टू विद्यालय स्कूल में शिक्षक नियुक्ति के लिए तय योग्यता व प्रावधान के अनुरूप परीक्षा ली जाएगी। रांची स्टेशन पर इस सप्ताह से शुरू हो जाएगी प्रीपेड ऑटो सेवा। रांची रेलवे स्टेशन पर इस सप्ताह प्रीपेड ऑटो की सेवा शुरू हो जाएगी। करीब 200 ऑटो की सेवा रांची स्टेशन आने वाले यात्रियों को मिलेगी। आरपीएफ द्वारा इस मसले को लेकर लगभग उनकी तैयारी पूरी हो गई है। प्रत्येक ट्रेन के आगमन पर प्रीपेड ऑटो सेंटर से कम से कम 30 ऑटो यात्रियों को सेवा देगी। सभी रूट के लिए दर का निर्धारण कर दिया गया है। बता दें, आरटीओ द्वारा निर्धारित दर के आधार पर ही यात्रियों से पैसा लिए जाएंगे। देवघर बाबा मंदिर में शीघ्र दर्शनम व्यवस्था शुरू। बाबा मंदिर में भक्तों की लंबी कतार से बचने के लिए देवघर बाबा मंदिर प्रशासक सह डीसी मंजूनाथ भजंत्री के आदेश पर सोमवार से शीघ्र दर्शनम की व्यवस्था शुरू कर दी गई है। इसका दर प्रति भक्त दो सौ पचास रुपये रखा गया है। बता दें, इस व्यवस्था के तहत पहले दिन पाँच सौ छत्तीस लोगों ने कूपन लेकर जलार्पण किया। वहीं शीघ्र दर्शनम कूपन लेने वाले भक्तों को बाबा मंदिर प्रशासनिक भवन के रास्ते से सीधे बाबा मंदिर के गर्भगृह तक भेजने की व्यवस्था जारी रखी है। झारखंड पंचायत चुनाव के लिए यूपी से लाए जा रहे बैलेट बॉक्स। झारखंड में पंचायत चुनाव की घोषणा कभी भी हो सकती है। बता दें, चुनाव ईवीएम से नहीं होंगे, बैलेट पेपर से ही वोट डाले जाएंगे। इसके लिए बैलेट बॉक्स की जरूरत होगी। राज्य में पर्याप्त संख्या में बैलेट बॉक्स उपलब्ध नहीं रहने के कारण उत्तर प्रदेश से बैलेट बॉक्स मंगाए जा रहे हैं। रांची में भी बैलेट बॉक्स पहुंचने शुरू हो गए हैं।
रांची में बढ़ाई जाएगी कोरोना जांच। दीपावली और छठ को देखते हुए राज्य में यात्रियों की आवाजाही बढ़ी है। इसके अलावा बाजार में अचानक भीड़ भी बढ़ गई है। इसे देखते हुए सतर्कता बढ़ाई जा रही है। बता दें, civil surgeon Ranchi doctor Vinod Kumar ने बताया कि जिला में कोरोना जांच बढ़ाई जा रही है। जांच को दोगुना करने पर जोर दिया जा रहा है। जांच बढ़ाने को लेकर रांची जिला में दस टीम बढ़ाई गई है। झारखंड के सरकारी स्कूलों की टाइमिंग बदलने की तैयारी। राज्य के सरकारी स्कूलों के टाइम टेबल में बदलाव किया जा रहा है। बता दें, सुबह आठ बजे की जगह स्कूल का संचालन नौ बजे से शुरू होगा। कुछ स्कूलों में इसकी शुरुआत सोमवार से ही कर दी गई है। बाकी में इस सप्ताह इसका अनुपालन कराने की तैयारी है। बता दें, वर्तमान में स्कूलों का संचालन सुबह आठ बजे से दोपहर दो बजे तक हो रहा था। इसमें दोपहर बारह बजे तक छात्र छात्राओं को ऑफलाइन पढ़ाया जा रहा था। झारखंड के मौसम में हो रहे बदलाव और बढ़ रही कनकनी को देखते हुए स्कूलों का संचालन सुबह नौ बजे से किया जा रहा है। पाँचवीं तक के स्कूल खोलने पर बैठक जल्द। आपदा प्रबंधन विभाग अगली बैठक में पहली से पाँचवीं तक के क्लास संचालन के लिए और छात्र छात्राओं को स्कूल बुलाकर ऑफलाइन पढ़ाई के लिए भी निर्णय होगा। बता दें, इसका प्रस्ताव भी पूर्व में भेजा जा चुका है। पिछली बैठक में इस पर चर्चा हुई, लेकिन निर्णय अगली बैठक के लिए टाल दिया गया। इसके अलावा बच्चों का पाठन पाठन चार घंटे की जगह छः घंटे करने की स्थिति में मध्याह्न भोजन का प्रावधान स्कूलों में चलाने का भी प्रस्ताव किया गया है। वर्तमान में चार घंटे स्कूलों में ऑफलाइन पढ़ाई हो रही है। स्कूलों में मिड डे मील बनाना बंद है और छात्र छात्राओं को भी टिफिन लाना मना है। खड़े ट्रक को बस ने मारी टक्कर, पच्चीस घायल। लातेहार के मनिका थाना क्षेत्र अंतर्गत दुमुहान नदी के पास सोमवार को एनएच पचहत्तर पर खड़े ट्रक को यात्री बस ने टक्कर मार दी। इस घटना में ट्रक पर बैठा एक मजदूर की मौत हो गई। मृतक चंदवा थाना क्षेत्र के बारी गांव का रहने वाला था। वहीं इस घटना में बस चालक समेत लगभग 25 यात्री घायल हो गए हैं। नेतरहाट में एडमिशन के लिए 20 नवंबर तक करें आवेदन। झारखंड के लातेहार जिले के नेतरहाट आवासीय विद्यालय में नामांकन कराना चाहते हैं तो इसके लिए 20 नवंबर तक आवेदन किया जा सकता है। बता दें, ऑनलाइन या ऑफलाइन आवेदन किया जा सकता है। इसकी परीक्षा 23 जनवरी को होगी। अभ्यर्थी का झारखंड का मूल निवासी होना जरूरी है। इस संबंध में पूरी जानकारी आप स्कूल की वेबसाइट से ले सकते हैं।
रांची छठ घाटों की सफाई में लगे हैं 600 सफाई कर्मी। रांची नगर निगम द्वारा छठ घाटों की सफाई कराई जा रही है। एक सप्ताह से चलाए जा रहे सफाई अभियान के तहत जहां पहले सिर्फ 200 कर्मचारी से घाटों की सफाई कराई जा रही थी, वहीं अब कर्मचारियों की संख्या बढ़ाकर 600 कर दी गई है। बता दें, नगर आयुक्त मुकेश कुमार ने सभी अधिकारियों, जोनल सुपरवाइजर व सुपरवाइजरों को 8 नवंबर तक हर हाल में सभी तिरपन घाट को महापर्व को लेकर तैयार करने का निर्देश दिया है। उन्होंने कोरोना को देखते हुए घर पर ही भगवान सूर्य को अर्घ्य देने की अपील भी की है। JAC board matric inter model प्रश्न पत्र जारी। मैट्रिक व इंटर परीक्षा 2022 के परीक्षार्थियों के लिए सोमवार को मॉडल सेट प्रश्न पत्र जारी कर दिया गया है। बता दें, मैट्रिक व इंटर के परीक्षार्थियों के लिए पाँच पाँच सेट, वहीं कक्षा नौ व ग्यारहवीं के विद्यार्थियों के लिए दो सेट जारी किए गए हैं। परीक्षार्थी प्रश्न पत्र झारखंड एकेडमिक काउंसिल की वेबसाइट पर देख सकते हैं। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा बोले, एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय के विद्यार्थियों का खर्च उठाएगी केंद्र सरकार। झारखंड के खूंटी जिला अंतर्गत रेवा गांव में एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय का शिलान्यास केंद्रीय मंत्री सह खूंटी सांसद अर्जुन मुंडा ने किया। इस मौके पर श्री मुंडा ने कहा कि एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय में एडमिशन लेने वाले स्टूडेंट का सारा खर्च केंद्र सरकार वहन करेगी। उन्हें अच्छी शिक्षा के साथ साथ अन्य सुविधाएं भी मिलेंगी। साथ ही स्टूडेंट को रुचि के अनुसार चार खेलों में अनिवार्य रूप से शामिल होना होगा। एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय से खिलाड़ी भी उभर कर निकलेंगे। झारखंड कृषि मंत्री बादल पत्रलेख घायल। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख रविवार को एक कार्यक्रम में शामिल होने के क्रम में गिर पड़े। यह घटना तब हुई जब कृषि मंत्री बासुकीनाथ चौक स्थित लौह पुरुष पटेल की प्रतिमा को माल्यार्पण कर उतर रहे थे। बता दें, वे फिसल कर गिर पड़े। कृषि मंत्री बादल के सिर व पैर में अंदरूनी चोट लगी है। हालांकि डॉक्टरों की टीम ने उनकी तुरंत जांच की। बताया जाता है कि कार्यक्रम को देखते हुए कृषि मंत्री बादल दर्द को सहन करते हुए सौरा पहुंचे, जहां दर्द अधिक बढ़ जाने के कारण सीएचसी इलाज को पहुंचे। मतदाता सूची में नाम जुड़वाने के लिए स्पेशल कैंप शुरू। फोटो मतदाता सूची का विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम सोमवार से शुरू हुआ। इसमें वैसे नागरिक जिनकी आयु 1 जनवरी 2022 को 18 वर्ष पूर्ण हो रही है या इससे अधिक है तो मतदाता सूची में निबंधन कर सकते हैं। वहीं मतदाता सूची में निबंधन के लिए दावा एवं आपत्ति दर्ज करने की अवधि 1 नवंबर 2021 से 30 नवंबर 2021 तक, जो प्रपत्र छः के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं।
पलामू से टीएसपीसी के दो उग्रवादी गिरफ्तार। पलामू पुलिस ने नौडीहा बाजार थाना क्षेत्र के खिचड़िया मोड़ के निकट से टीएसपीसी के दो उग्रवादियों को हथियार के साथ गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस अधीक्षक चंदन कुमार सिन्हा के अनुसार रविवार की रात पुलिस को गुप्त सूचना मिली कि टीएसपीसी का जोनल कमांडर शशिकांत उर्फ आरिफ उर्फ Sudesh, sub zonal commander Ranjan, area commander Ujjwal व नगीना अपने दस्ते के साथ विजयगिरी पहाड़ के आसपास भ्रमणशील हैं। उन्हें कुछ लोग हथियार मुहैया कराने वाले हैं। तिलैया में काली मां की प्रतिमा से जेवरात उड़ा ले गए चोर। कोडरमा जिले के तिलैया थाना क्षेत्र के वार्ड संख्या चौदह अड़ी बंगला नगर परिषद कार्यालय के समीप स्थित काली मंदिर से रविवार की रात अज्ञात चोरों ने काली मां की प्रतिमा से जेवर की चोरी कर ली। घटना की सूचना सोमवार की सुबह मंदिर कमेटी के अध्यक्ष बबलू सोनकर को हुई। इसके बाद उन्होंने इसकी सूचना आसपास के लोगों एवं तिलैया पुलिस को दी है। गढ़वा में वैक्सीनेशन को लेकर चलेगा जागरूकता अभियान। गढ़वा उपायुक्त राजेश कुमार पाठक के निर्देश पर जिला शिक्षा विभाग एक व दो नवंबर को सघन जागरूकता अभियान चलाकर जिले में अधिक से अधिक कोविड वैक्सीनेशन करवाने में मदद करेगा। बता दें, जिला शिक्षा पदाधिकारी संजय कुमार ने सभी प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारियों, बीपीओ, बीआरपी, सीआरपी, प्रधानाध्यापकों, शिक्षकों, पारा शिक्षकों को निर्देश दिया है कि वे न केवल अपने स्वयं के परिजनों का शत प्रतिशत टीकाकरण करवा ले, बल्कि सभी पदाधिकारी कर्मी अपने अपने स्तर पर अपने पोषक क्षेत्रों में जिला प्रशासन की तरफ से निर्धारित कोरोना टीकाकरण केंद्रों में ऐसे लोगों को भेजने के लिए प्रेरित करना सुनिश्चित करेंगे जिन्होंने या तो अभी तक कोविड का कोई भी टीका नहीं लिया है या जिनको पहली डोज लिए हुए छः सप्ताह से अधिक हो गए हैं। रांची मोराबादी में मॉर्निंग वॉक के लिए लगा वैक्सीनेशन कैंप। रांची जिला प्रशासन द्वारा सोमवार की सुबह मॉर्निंग वॉक के लिए कोविड वैक्सीनेशन कैंप का आयोजन मोराबादी के बापू वाटिका के पास किया गया। मोबाइल वैक्सीनेशन वैन से सुबह सुबह कई मॉर्निंग वॉक के कोविड वैक्सीनेशन की पहली और दूसरी डोज ली। एक कैंप यहां रोज सुबह छः बजे से सुबह दस बजे तक लगाया जाएगा। वैन के उद्घाटन कार्यक्रम में रांची के डीडीसी विशाल सागर ने कहा कि त्यौहार के उत्सव में हम कोरोना संक्रमण को पूरी तरह से भूल नहीं सकते। गुमला में आज कब्र पूजा, 700 कब्रों पर ईसाई करेंगे प्रार्थना। 2 नवंबर को ईसाई मिशनरी कब्र पूजा करेंगे और मुर्दों के लिए विशेष प्रार्थना करेंगे। बता दें, गुमला धर्म प्रांत के सभी उनचालीस पल्लियों में स्थित करीब 700 कब्र में पूजा पाठ होगी। बीते 15 दिनों से कब्र पूजा की तैयारी चल रही थी, जो सोमवार को पूरी हो गई। अब मंगलवार को कब्र को फूलमाला व मोमबत्ती से सजाया जाएगा।
धनबाद जज मौत मामला। धनबाद के जिला व सत्र न्यायाधीश उत्तम आनंद मौत मामले से जुड़े एक मामले में सीबीआई ने सोमवार को चार्जशीट दायर किया। यह मामला ऑटो चोरी से जुड़ा है। बता दें, इसी ऑटो से जज को 28 जुलाई को टक्कर मारी गई थी। इस मामले में जानबूझकर टक्कर मारने और साक्ष्य मिटाने का भी आरोप है। बता दें, जज मौत मामले की जांच कर रही सीबीआई टीम ने एसडीजेएम अभिषेक श्रीवास्तव के न्यायालय में चार्जशीट दायर किया। इस मामले में भी ऑटो चालक राहुल वर्मा एवं उसकी सहयोगी लखन वर्मा ही आरोपी हैं। धन्यवाद।
आवश्यक सूचना, दिन भर की तमाम खबर को जानने के लिए शाम पाँच बजे संध्या समाचार अपलोड किया जाता है, जिसे देखना ना भूले। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। धन्यवाद।